नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study Mitra में। दोस्तों, आज हम लोग सुमित्रानंदन पन्त द्वारा रचित कविता भारत माता को पढ़ने वाले हैं। यह कविता हिंद दसवीं कक्षा की हिंदी पाठ्यपुस्तक गोधूलि भाग दो से संकलित है और यह कविता ऐसे परीक्षार्थियों के लिए भी आवश्यक है जो इस बार Bihar STET में हिंदी भाषा से सम्मिलित हो रहे हैं। तो देखते हैं इस कविता को। तो सबसे पहले जानते हैं कवि के बारे में। तो सुमित्रानंदन पन्त जी का जन्म 20 मई 1900 ईस्वी को उत्तराखंड के कौसानी नामक जगह पे हुआ, जो कि बागेश्वर जिला में पड़ता है। उस समय यह उत्तराखंड नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश था और जिला अल्मोड़ा था। तो जैसे ही इनका जन्म हुआ, जन्म के साथ ही इनके साथ अत्यंत ही दुखद घटना घटी। इनकी माता का देहांत उस समय हो गया जब यह मात्र छः घंटे के थे। इनके पिता श्री गंगा दत्त पंत जी कौसानी टी एस्टेट में ही अकाउंटेंट थे। तो इनकी शुरुआती शिक्षा दीक्षा तो गांव में हुई, लेकिन उसके बाद हाई स्कूल की आगे की शिक्षा और हाई स्कूल तक की शिक्षा बनारस में हुई। फिर उसके बाद ये इलाहाबाद आ गए और आजीवन यहीं पर रहे और इनकी मृत्यु 29 दिसंबर 1977 को इलाहाबाद में ही हो गई। सुमित्रानंदन पन्त जी छायावादी कवि हैं। भारत में चार कवियों को छायावाद के चार स्तंभ माने जाते हैं। ये कवि हैं जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पन्त और महादेवी वर्मा। इसे आप लोग प्रणिभव कह के भी याद कर सकते हैं, जिसके हर अक्षर से एक एक कवि का नाम आता है। तो इन चारों में से एक हैं हमारे सुमित्रानंदन पन्त जी। सुमित्रानंदन पन्त जी प्राकृतिक सौंदर्य के कवि हैं, इसीलिए इनको भारत का वर्ड्सवर्थ भी कहा जाता है। यह उसी प्रकार प्राकृतिक सौंदर्य की कविता लिखते हैं जिस प्रकार विलियम वर्ड्सवर्थ अंग्रेजी में प्रकृति की कविताएं लिखते हैं। बाद में इन्होंने मानव सौंदर्य की ओर रुख किया, उस पर भी कविताएं लिखी और बाद की कविताओं में समाजवाद भी देखने को मिलता है। सुमित्रानंदन पन्त जी मानवतावादी कवि हैं तथा अतिवादिता और संकीर्णता के घोर विरोधी हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं चिदम्बरा, ग्राम्या, यह कविता ग्राम्या से संकलित है, युगवाणी, युगांत, स्वर्णधूलि, स्वर्ग किरण, युगपथ, उच्छ्वास, पल्लव, वीणा, ग्रंथि, कुंजन इत्यादि। सुमित्रानंदन पन्त जी को भारतीय साहित्य का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया और यह पुरस्कार इनको चिदम्बरा के लिए मिला। और यह हिंदी भाषा के पहले कवि हैं जिन्होंने ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किया उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। इसके अलावे इन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया है। तो देखते हैं अब कविता को। भारत माता। कविता पढ़ने से पहले हम यह बात जान लें कि जब यह कविता लिखी गई थी उस समय भारत अंग्रेजों का गुलाम था। तो इस कविता के माध्यम से सुमित्रानंदन पन्त जी ने उस समय की भारत माता का चरित्र चित्रण किया है जब भारत गुलाम था और उस समय भारत माता का कैसा स्वरूप दिखता था वो हमें इस कविता से प्राप्त होगा। तो देखें कविता को। कवि कहते हैं, भारत माता ग्राम वासिनी। कहते हैं कवि कि भारत माता ग्रामवासिनी, खेतों में फैला है श्यामल, धूल भरा मैला सा आंचल, गंगा यमुना में आंसू जल, मिट्टी की प्रतिमा उदासीनी। मतलब भारत माता जो है ग्रामवासिनी है। ग्रामवासिनी का मतलब है कि भारत की जो असली छवि हम लोग देखना चाहते हैं तो वह शहरों में नहीं दिखेगी, वह कहाँ दिखेगी? गांव में दिखेगी। असली भारत माता कहाँ निवास करती है? गांव में निवास करती है, जहाँ खेतों में फैला है श्यामल, धूल भरा मैला सा आंचल। मतलब भारत के गांवों में, भारत के खेतों को जब देखिएगा तो वहाँ आपको उसका रंग श्यामल नजर आएगा और वहाँ पे देखिएगा तो धूल भरा हुआ है। तो इसकी कल्पना कवि ने भारत माता के आंचल से किया है। क्या कि खेतों में सांवला रंग फैला हुआ है तथा भारत माता का जो आंचल है ना, भारत माता का आंचल वो धूल से भरा हुआ है और गंगा यमुना में आंसू जल। और कवि कहते हैं कि भारत की जो सबसे प्रमुख नदी है गंगा यमुना में आंसू जल बह रहा है। मतलब भारत माता जो है वह खुश नहीं है, वह दुखी है। उनके नेत्रों से आंसू जल निकल रहे हैं जो गंगा यमुना के रूप में बह रहे हैं। और मिट्टी की प्रतिमा उदासीनी, मतलब भारत माता की जो प्रतिमा बन रही है ना वो कैसा है? उदास है। भारत माता उदास है और उदास हो भी क्यों ना, भारत उस समय गुलाम था और इस कारण से भारत माता क्या है? उदास है।
देखें आगे, आगे कवि लिखते हैं, दैन्य चरित अपलक नत चितवन, अधरों में चित नीरव रोदन, युग युग के तम से विसनन मन, वह अपने घर में प्रवासिनी। दैन्य जरित, दैन्य मतलब क्या? अभाव, गरीबी, दीनता, पॉवर्टी, कमी। जरित मत अल्पक नत चितवन, मतलब भारत माता जो है ना वो क्या है, दीनता से गुजर रही है। यानी भारत के सारे लोग उस समय क्या थे, दीनता, अभाव, गरीबी में जी रहे थे। तो वही कहता है कि गरीबी से जरित मतलब पूरी तरह से गरीबी में लिप्त हो करके, अपलक नत चितवन, और भारत के लोगों की जो आंखें हैं, चितवन यानी आंखें हैं, अपलक मतलब हमेशा खुली हुई और नित्य नत है मतलब नीचे की ओर झुकी हुई है, मतलब वो स्वाभिमान से सामने देख भी नहीं पा रहे हैं, उनकी आंखें क्या है, झुकी हुई है। अधरों में चीर नीरव रोदन, और भारत माता के अधरों में यानी यहाँ के लोगों के अधरों में हो, यानी उनके होठों से क्या निकल रहा है, चीर मतलब लगातार पुराना काफी दिनों से अस्थाई नीरव रोदन मतलब निशब्द ध्वनिहीन रोदन मतलब रोना चल रहा है। यानी भारत माता के अधरों पे रोना आ रहा है, लेकिन वो रो रही है लेकिन उसकी आवाज नहीं आ रही है, ध्वनिहीन है। कहते हैं कवि कि युग युग के तम से विसनन मन, मतलब युग युग का जो अंधकार है ना उससे मन एकदम से विसनन हो गया है, विषादमय हो गया है। यानी भारत माता का मन कैसा हो गया, एकदम विषाद में है, दुख में है, और ऐसा लग रहा है वह अपने घर में प्रवासिनी, मतलब भारत माता अपने ही घर में प्रवासिनी की तरह जीवन जी रही है। तो इस पंक्तियों में हम देखते हैं कि कवि किस प्रकार से जब भारत अंग्रेजों का गुलाम था उस समय की व्यथा को दिखा रहा है। तो आगे देखते हैं कवि क्या लिखते हैं, कहते हैं तीस कोटि संतान नग्न तन, अर्धक्षुधित शोषित निरस्त्र जन, मूढ़ असभ्य और शिक्षित निर्धन, नतमस्तक तरुतल निवासिनी। कहते हैं कि भारत माता यानी भारत की जनसंख्या उस समय तीस करोड़ थी, तो भारत माता के जो तीस करोड़ संतान है ना वो नग्न तन है, मतलब उनको ढंग से पहनने के लिए कपड़ा भी नहीं मिल पा रहा है, वो इतने गरीब हैं। अर्धक्षुधित मतलब भरपेट खाना भी नहीं मिल रहा है, वो वो भूखे पेट हैं। क्षुधित है मतलब वो भूखे पेट हैं, शोषित उनका शोषण हो रहा है, और निरस्त्र जन उनके पास कुछ भी हथियार नहीं, वो निरत्थे हैं, मूढ़ हैं, असभ्य हैं और शिक्षित निर्धन मतलब वो असभ्य हैं। क्यों? क्योंकि उनको आगे बढ़ने का, सोचने समझने का मौका ही नहीं दिया जा रहा है। वो अशिक्षित हैं क्योंकि उनको शिक्षा पाने का मौका नहीं मिल रहा है। वो निर्धन हैं और इतनी सारी समस्याओं के कारण उनका मस्तक क्या है? जो नत है, झुका हुआ है। नत मस्तक मतलब उनका मस्तक झुका हुआ है। तरुतल निवासिनी, इस तरह से भारत माता भी मस्तक झुकाए हुए है और वह तरुतल निवासिनी मतलब वृक्ष के नीचे जीवन यापन करने वाली के समान है। आगे बढ़े। कवि कहते हैं, स्वर्ण सस्य पर पद तल लुंठित, धरती सा सहिष्णु मन कुंठित, क्रंदन कंपित अधर मौन स्मित, राहु ग्रसित शरदेंदु हासिनी। कवि कहते हैं कि स्वर्ण सस्य पर पद तल लुंठित मतलब सोने के समान फसल जो है, सस्य, सस्य मतलब फसल, कहते हैं कि सोने के समान जो फसल है ना, वह भी पर पद तल, पर मतलब दूसरों के, पद मतलब पैर, तल मतलब पैर के तले, लुंठित मतलब रौंदे जा रहे हैं। सोने के समान फसल वो भी दूसरों के पैरों तले रौंदे जा रहे हैं, यानी किसके पैरों तले? अंग्रेजों के पैरों तले रौंदे जा रहे हैं। और इसके कारण, इस स्थिति के कारण धरती सा सहिष्णु मन कुंठित, कहता है धरती के जैसा सहिष्णु कोई होगा? सहिष्णु मतलब सहनशील, तो कहता है धरती के जैसा जो सहिष्णु है, सहनशील है, उसका मन भी कुंठित हो जा रहा है, रुद्ध होता जा रहा है। क्रंदन कंपित अधर मौन स्मित, और उसका होठ क्या है? क्रंदन कर रहा है। रोते समय होठ कैसे कांपता है? तो वही कहते हैं कवि कि भारत माता के अधर जो है ना, होठ क्रंदन कर रहे हैं, मौन स्मित एकदम शांत है, और मुस्कान भी एकदम क्या है? मौन मुस्कान है। किसके चेहरे पे? भारत माता के चेहरे पे। कवि कहते हैं राहु ग्रसित शरदेंदु हासिनी, भारत माता का चेहरा ऐसा लग रहा है जैसे शरदेंदु मतलब शरद ऋतु का जो चांद होता है, शरदेंदु हासिनी कहते हैं शरद ऋतु के चांद जो कि कितना अच्छा होता है, ऐसा लगता है मानो उसको राहु ने ग्रसित कर लिया है। मतलब इन कष्टों के कारण भारत माता का चेहरा ऐसा लग रहा है मानो राहु ग्रसित चांद की तरह दिख रहा है, अत्यंत कष्ट में दिख रहा है।
आगे कवि कहते हैं, चिंतित भ्रिकुटी क्षितिज तिमिरांकित, नमित नयन नभ बाष्पाच्छादित, आनंद श्री छाया शशि उपमित, ज्ञान मूढ़ गीता प्रकाशनी। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि चिंतित भ्रिकुटी यानी भारत माता की भ्रिकुटी जो है ना, भारत माता की भ्रिकुटी, भ्रिकुटी मतलब भौं, तो भारत माता की भौं जो है ना वो क्या है, चिंतित है। ऐसा लग रहा है उसको देख के कि वो बहुत चिंतित है। क्षितिज तिमिरांकित, और उस पे क्या लग रहा है, जैसे अंकित हो गया। क्या अंकित हो गया? तिमिर मतलब अंधेरा, अंधकार से घिरा हुआ है। यानी भारत माता की भौहें ऐसा लग रहा है और क्षितिज उनका ललाट ऐसा लग रहा है जैसे कि वह अंधेरा से घिरा हुआ है। नमित नयन नभ, नमित नयन, और भारत माता की आंखें क्या झुकी हुई हैं। नभ बाष्पाच्छादित, और ऐसा लग रहा है जैसे भाप से ढका हुआ है, झुका हुआ है और वो क्या है, भाप से ढका, बाष्पाच्छादित हो गई है। आनंद श्री छाया शशि उपमित, आनंद और भारत माता की आनंद जो है यानी मुख जो है, श्री छाया शशि उपमित, और उसकी उपमा हम लोग कर सकते हैं कि चंद्रमा के छाया के समान। ज्ञान मूढ़ गीता प्रकाशनी, कवि कहते हैं कि भारत माता जिसने दुनिया को गीता का प्रकाश दिया, गीता जैसे ग्रंथ को दिया, उसके बावजूद वह ज्ञान मूढ़ बन गई है। मतलब कि इतना होने के बावजूद, दुनिया में प्रकाश और ज्ञान फैलाने वाली होने के बावजूद अब उनको कष्ट होता जा रहा है, उनको अच्छे से पढ़ने का मौका नहीं दिया जा रहा है, लोगों को शिक्षित होने का मौका नहीं दिया जा रहा है। मतलब ज्ञानमूढ़ और गीता प्रकाशनी ज्ञानमूढ़ की तरह हो गई है। आगे कवि कहते हैं, सफल आज उसका तप संयम, पिला अहिंसा स्तन्य सुधोपम, हरती जन मन भय भव तम भ्रम, जग जननी जीवन विकासिनी। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि भारत माता भले बहुत सारे दिक्कतों में है, लेकिन फिर भी सफल है। क्या सफल है? सफल आज उसका तप संयम। कहता है, कवि कहते हैं कि भारत माता का तप और संयम आज फिर भी सफल है। इतना जो कष्ट झेली है, इतना जो संयम रखी है, उसके बावजूद उनका तप संयम सफल हो रहा है। क्यों सफल है? क्योंकि उसने, किसने? भारत माता ने अपने संतान को अहिंसा रूपी स्तन्य सुधोपम यानी अमृत को पिलाया है। भारत माता ने अपने बच्चों को अहिंसा रूपी अमृत को पिलाया है और इस अहिंसा रूपी अमृत के कारण क्या होगा? हरती जन मन भय, यानी जन के जन यानी लोगों के मन में जो भय है वो कम होता जा रहा है, उसे कम कर दिया, कम हो जाएगा किससे? अहिंसा रूपी अमृत से। भव तम भ्रम, और लोगों के मन में जो भ्रम है, जो अंधकार है, वो सब क्या हो जाएगा? वो सब दूर हो जाएगा। कहता है कवि, कहते हैं कि इस प्रकार से भारत माता क्या है? जगत जननी है। वह जगत जननी है और जीवन विकासिनी है, दुनिया को जीवन देने वाली है। तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि ऊपर की सभी पंक्तियों में कवि बताते हैं कि भारत माता कितनी कष्ट में है, और अंत के जो चार पंक्ति है उसमें कवि बता रहे हैं कि भारत माता भले कितना भी कष्ट में हो, उसके बावजूद उनका तप और संयम सफल है, क्योंकि उसने अपने संतानों को अहिंसा का पाठ पढ़ाया है, अहिंसा रूपी अमृत को पिलाया है, और जिसके कारण बाकी सारे के सारे अंधकार, भय, भ्रम सब दूर हो जाएंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि इस कविता में कवि ने भारत के उस समय की रूपरेखा को दिखाया है जब भारत माता अंग्रेजों की गुलाम थी और तब हमारे पास क्या क्या समस्याएं थी। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? आप लोग इसके बारे में ज़रूर बताएं और मिलते हैं अगले वीडियो में। और हमारे साथ अभी तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।